Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आज बुद्ध पूर्णिमा है और साथ ही चंद्र ग्रहण का संयोग भी बन रहा है। आज हम आपको बताएंगे कि बुद्ध पूर्णिमा और चंद्र ग्रहण का समयकाल कब का रहेगा और आप लोगों को किस प्रकार चंद्र ग्रहण के समय क्या-क्या सावधानियां बरतनी है। तो आइए जानते हैं। आज यानी 5 मई 2023 को रात साल का पहला चंद्र ग्रहण लगेगा। 15 दिनों के अंतराल पर यह दूसरा ग्रहण होगा। इसके पहले 20 अप्रैल को अमावस्या तिथि पर साल का पहला सूर्य ग्रहण लगा था। यह चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण होगा, जिस कारण इसकी धार्मिक मान्यता नहीं होगी और सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। आज ही बुद्ध पूर्णिमा का त्यौहार भी है। बुद्ध पूर्णिमा को भगवान गौतम बुद्ध की जयंती के रूप में मनाया जाता है। इस चंद्र ग्रहण की शुरुआत आज रात भारतीय समय अनुसार आठ बज के चौवालीस मिनट पर होगी और रात एक बज के एक मिनट पर यह ग्रहण खत्म होगा। चंद्र ग्रहण तीन तरह का होता है, पूर्ण, आंशिक और उपछाया चंद्र ग्रहण। उपछाया चंद्र ग्रहण में चांद के आकार में कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिलता है। इस तरह के ग्रहण में चांद की सतह पर धूल जैसी परत दिखाई देती है। उपछाया चंद्र ग्रहण में चांद के ऊपर पृथ्वी की सीधी छाया नहीं पड़ती है। ग्रहण का महत्व धार्मिक नजरिए से बहुत खास होता है। ग्रहण की घटना होना शुभ नहीं माना जाता। आज रात को साल का, जैसे हमने आपको बताया कि पहला चंद्र ग्रहण लगेगा और यह एक उपछाया चंद्र ग्रहण होगा। यह चंद्र ग्रहण तुला राशि और स्वाति नक्षत्र में लगेगा। जब ग्रहण लगेगा तो इसका प्रभाव सभी राशियों के जातकों के ऊपर अवश्य दिखाई देगा। यह चंद्र ग्रहण होने से इस ग्रहण का कोई अधिक धार्मिक महत्व नहीं है, लेकिन आज ये जो लगने वाला चंद्र ग्रहण है यह भारत में दिखाई नहीं देगा। जैसा हमने आपको बताया, क्योंकि इसका सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। इस ग्रहण को एशिया, ऑस्ट्रेलिया, रूस, अमेरिका, उत्तरी अफ्रीका और यूरोप के कुछ हिस्सों में देखा जा सकेगा। ग्रहण जब भी लगता है तो उसके पहले, जैसे हमने आपको बताया, सूतक काल रहता है, मगर वह सूतक काल 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है, मगर अब की बार ऐसा कुछ भी नहीं है। ग्रहण की घटना का धार्मिक और खगोलिक शास्त्र का बहुत विशेष महत्व है। अगर हम ज्योतिषों की माने तो यह चंद्र ग्रहण जैसा कि पूर्णिमा तिथि वाले दिन लग रहा है, तो इसमें चंद्रमा केतु से पीड़ित हो जाता है। चंद्र ग्रहण के दौरान किसी भी तरह का पूजा पाठ करना, शुभ कार्य करना वर्जित होता है, क्योंकि इस दौरान चंद्रमा पीड़ित रहते हैं। वहीं चंद्र ग्रहण पर एक खगोलीय घटना ऐसी होती है जब सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है, तब चंद्र ग्रहण होता है। चंद्र ग्रहण तीन तरह का, जैसा कि हमने आपको बताया, होता है और यह एक उपछाया चंद्र ग्रहण होगा।
अगर हम बात करें चंद्र ग्रहण आप भारतीय अनुसार रात में आठ बज के पैंतालीस मिनट से, जैसा कि हमने आपको बताया, यह लगने जा रहा है। और अगर आपको ये लाइव देखना है तो आप नासा की वेबसाइट पे जाके इसको लाइव देख सकते हैं। और चंद्र ग्रहण के बुरे प्रभावों से बचने के लिए ग्रहण के दौरान आप अपने इष्ट देव की आराधना करें, साथ ही भगवान शिव और चंद्रदेव के मंत्रों का जाप करते रहना चाहिए। इस दौरान किसी भी तरह का कोई भी शुभ कार्य या पूजा पाठ करना नहीं चाहिए। और साथ ही मंदिरों के दरवाजे का पाट बंद कर दिए जाते हैं। आप भी अपने घर का जो मंदिर होगा उसका दरवाज़ा लगा दीजिएगा। और अगले दिन सुबह जब आप उठें तो स्नान आदि से निवृत्त होके गंगा जल का छिड़काव अवश्य आप अपने मंदिर में और अपने पूरे घर में कर लें। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप ऐसी और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।